Hello everyone, welcome to Balaram photography. आज मेरे पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग product है आप लोगों को दिखाने के लिए। ये है Moza Nano SE extendable selfie stick gimbal. ये एक 3 in 1 device है जहां पर एक ही डिवाइस को आप as a gimbal, as a selfie stick and as a tripod इस्तेमाल कर सकते हो। आगे इस वीडियो में मैं इस product के बारे में डिटेल में बात करूंगा। Now let's quickly unbox this product. So ये है Moza Nano SE extendable selfie gimbal का बॉक्स। बॉक्स के अंदर आपको अपना gimbal देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको एक टाइप सी केबल मिल जाता है इस gimbal को चार्ज करने के लिए। सो ये है हमारा main product Moza Nano SE extendable selfie stick gimbal. ये अभी फोल्ड है, इसको मैं कुछ इस तरीके से अनफोल्ड कर लूंगा। और यहाँ पर है इसका मोबाइल होल्डर, जहाँ पर मैं अपने स्मार्टफोन को बिल्कुल ही बीचों बीच अच्छी तरीके से अलाइन करते हुए यहाँ पर क्लिप कर दूंगा। सो यहाँ पर मैंने अपने स्मार्टफोन को इसके ऊपर क्लिप कर दिए है और यहाँ पर ये जो पावर बटन है इसको मैं प्रेस एंड होल्ड करके रखूंगा तो ये जो gimbal है ये स्टार्ट हो जाएगा। और आप देख सकते हो अभी मेरा जो स्मार्टफोन है वो वर्टिकली पूरा स्ट्रेट हो चुका है। और अभी अगर मैं इस हैंडल को किसी भी तरफ मूव करूँ, मेरा जो स्मार्टफोन है उसका जो एंगल है वो चेंज नहीं हो रहा है, यानी कि ये जो gimbal है मेरा जो स्मार्टफोन है उसको वर्टिकली स्टेबल कर रहा है। तो इस gimbal को इस्तेमाल करते हुए वीडियो कैप्चर करते वक्त आपको अपने वीडियो की फ्रेमिंग के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं होगा, क्योंकि ये जो gimbal है ये आपके स्मार्टफोन को वर्टिकली पूरा स्ट्रेट रखेगा, तो आपका जो वीडियो का फ्रेम है वो पूरा स्ट्रेट रहेगा। उसके बाद यहाँ पर से आप अपने स्मार्टफोन के एंगल को चेंज कर सकते हो, तो जैसा आपको कंफर्टेबल लगता है उसके हिसाब से आप यहाँ पर से एंगल को चेंज कर सकते हो। और इसको अगर आप बाहर की तरफ खींचते हो तो ये एक्सटेंड हो जाता है। यहाँ पर 4 स्टेप में ये एक्सटेंड होता है और ये काफ़ी लंबा सेल्फी स्टिक बन जाता है। सो अभी आप देख सकते हो ये एक काफ़ी लंबा सेल्फी स्टिक बन चुका है और इसको इस्तेमाल करते हुए मैं काफ़ी बढ़िया ब्लॉगिंग कर सकता हूँ, क्योंकि ये जो सेल्फी स्टिक है मेरा जो फ़ोन है उसको दूर ले जा रहा है। सो यहाँ पर मुझे एक काफ़ी वाइड फ्रेम देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर मेरा जो वीडियो फ्रेम है वो भी वर्टिकली स्टेबल रहेगा। आप देख सकते हो यहाँ पर जो gimbal है, I mean ये जो वर्टिकली स्टेबल करने का मैकेनिज्म है वो काम कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर ये जो हैंडल ग्रिप है, यहाँ पर आपको 3 लेग्स मिल जाते हैं जिसको कि आप कुछ इस तरीके से अनफोल्ड कर सकते हो एंड इसको आप थोड़ा सा लंबा करके इसको आप एज अ Tripod इस्तेमाल कर पाएंगे। सो यहाँ पर एक ही डिवाइस के अंदर आपका 3 काम हो रहा है। सबसे पहले तो आप इसको एज अ gimbal इस्तेमाल करते हुए अपने वीडियो क्लिप को वर्टिकली स्टेबल कर सकते हो। उसके बाद आप इसको एक्सटेंड करके इसको एज अ सेल्फी स्टिक इस्तेमाल कर सकते हो ब्लॉग वीडियोस कैप्चर करने के लिए। एंड उसके बाद यहाँ पर ये जो हैंडल ग्रिप है, इसको जो लेग्स है इसको आप अनफोल्ड करके यहाँ पर से आप इसको एज अ Tripod इस्तेमाल कर सकते हो। तो एक ही डिवाइस के अंदर आपका 3 पर्पस फुलफिल हो रहा है। अब इस product का जो चीज़ मुझे सबसे खास लगा वो है इसका ये कंट्रोलर। सो ये बेसिकली एक ब्लूटूथ रिमोट है जहाँ पर आपको 4 बटन्स मिल जाते हैं जिससे कि आप अपने इस gimbal को कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपने अपने स्मार्टफोन के अंदर मोजा जीनी ऐप को इंस्टॉल करके रखे हैं तो यहाँ पर ये जो बटन्स है इसको आप मल्टीपर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि ऊपर का ये जो एम बटन है उस पर एक बार क्लिक करके आप अपने स्मार्टफोन की जो ओरिएंटेशन है उसको चेंज कर सकते हो। इसको आप लैंडस्केप या फिर पोर्ट्रेट मोड में इस्तेमाल कर सकते हो। और इस एम बटन को डबल प्रेस करते हुए आप अपने स्मार्टफोन को फॉलो मोड या फिर लॉक मोड में डाल सकते हो। सो अगर आप इसको फॉलो मोड में डाल देते हो और अपना जो हैंडल है उसको किसी भी तरफ टिल्ट करते हो तो आपका स्मार्टफोन यहाँ पर इसका जो एंगल है वो टिल्ट होता है, लेकिन वो बहुत ही स्मूथली टिल्ट होता है। और अगर आप इसको लॉक मोड में डाल देते हो तो आपका जो स्मार्टफोन है वो सीधा रहता है, फिर चाहे आप हैंडल को किसी भी तरफ मूव करो। फिर यहाँ पर नीचे का जो रेड बटन है उस पर क्लिक करके आप फोटो एंड वीडियो कैप्चर कर सकते हो और उसको अगर आप डबल क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप फोटो मोड या फिर वीडियो मोड में स्विच कर सकते हो। और यहाँ पर आपको zoom in and zoom out करने के लिए दो बटन्स मिलते हैं। ये जो रिमोट है ये ब्लूटूथ के जरिए कनेक्ट रहता है, तो इसको आप वायरलेसली इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़ा दूर जाकर भी इस रिमोट से आप अपने स्मार्टफोन को कंट्रोल कर सकते हो। तो इस सेल्फी स्टिक gimbal का जो सबसे खास बात मुझे लगा वो है इसका प्राइस। 4000 रुपीज़ प्राइस है इसका एंड 4000 रुपीज़ में आपको एक 3 in 1 device मिल रहा है। एक gimbal, एक सेल्फी स्टिक और एक tripod का कॉम्बिनेशन आपको एक ही डिवाइस के अंदर मिल रहा है। तो ये एक काफ़ी सही डील है। उसके साथ ही ये जो product है ये ट्रैवलर्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया product है, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवल्स करते हो तो वहाँ पर आपको स्टेबल वीडियो कैप्चर करने के लिए एक gimbal कैरी करना पड़ता है, फोटो एंड वीडियो कैप्चर करने के लिए आपको एक tripod कैरी करना पड़ता है एंड then वहाँ पर आपको एक सेल्फी स्टिक भी कैरी करना पड़ता है अगर आप ब्लॉग वीडियोस कैप्चर करते हो। तो यहाँ पर आपको तीन पर्पस के लिए तीन डिवाइस कैरी करना पड़ता है, लेकिन इस एक ही डिवाइस से आपका ये तीनों पर्पस फुलफिल हो सकता है। तो एक छोटा सा डिवाइस को कैरी करके आपका तीन पर्पस फुलफिल हो सकता है एंड इसको आप आसानी से कहीं पर कैरी कर सकते हो। ना इस product का एक प्रैक्टिकल यूज अगर मैं आपको बताऊं जहां पर इसने मेरे को बहुत ज़्यादा हेल्प करे, वो है लो एंगल शॉट्स के लिए। जब भी मैं लो एंगल शॉट्स कैप्चर करता था वहां पर एक प्रॉब्लम मेरे साथ आता था कि मेरा जो वीडियो का होराइजन लाइन है वो कभी भी सीधा नहीं होता था, किसी भी तरफ टिल्ट हो जाता था। तो उन सिचुएशंस में ये जो सेल्फी स्टिक gimbal है इसने मेरे को काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे, because इसको मैं कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ ऐसे घुमाते हुए यहाँ पर मैं चलता जाऊंगा, मेरे को जो होराइजन लाइन है उसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं होगा, because ये जो gimbal है, I mean ये जो सेल्फी स्टिक gimbal है, ये मेरा जो होराइजन लाइन है उसको पूरा सीधा रखेगा। तो यहाँ पर मैं काफ़ी बढ़िया लो एंगल शॉट्स कैप्चर कर सकता हूँ एंड मेरा जो वीडियो क्लिप है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरे को इसने काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे। ये कुछ सैंपल शॉट्स आप देख लीजिए जिसको मैंने इस सेल्फी स्टिक gimbal को इस्तेमाल करते हुए कैप्चर करे। सो बस यही रहा Moza Nano SE selfie stick gimbal का रिव्यू। मेरे को पर्सनली जो product है ये काफ़ी बढ़िया लगा, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आता है, एक 3 in 1 device है, आपके तीन पर्पस को ये फुलफिल कर देगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक ब्लूटूथ कंट्रोलर मिल जाता है जिससे कि आप इस gimbal के साथ साथ अपने स्मार्टफोन को कंट्रोल कर सकते हो। एंड इसका जो बैटरी है ये आपको लगभग 7 से 8 घंटे का बैकअप दे देता है। सो ओवरऑल ये जो product है ये काफ़ी बढ़िया है।
खास करके जो ट्रैवलर्स है उनके लिए ये एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताओ ये जो प्रोडक्ट है ये आपको कैसा लगा। इस प्रोडक्ट के बारे में आपका जो भी थॉट है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। बाकी अगर आप इसको परचेस करना चाहते हो तो बेस्ट बाय लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा, वहां पर से आप इसको परचेस कर सकते हो। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो Please Like करना, शेयर करना। ऐसे वीडियोस और देखने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो पर।